नई वीडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें हैसी नही एसने ही हुनाची मैं हैसने ही हुने दूगा काश मेरे पास जादू की छड़ी होती तो इन सारी थिरंगियों की लड़कियों में चान डाल दीता तो सब के सब मेरी बात में होती क्या मज़ा आता है अरे कब तक अंदर बैठने का विचार है जब भी मुड़ बनता है पत्नी जुका दौरा पड़ जाता है पता नहीं घंटों बात्तरूम में बैठकर करते क्या है या वत्मीचे लड़ रही हो अराम से हलका भी नहीं होने दूगी क्या एक बार मुझे पता चल जाए कि तुम बात्तरूम में बैठकर करते क्या हो तो फिर अरी भागवान हमारी शादी को 25 साल हो गए जब देखो शक करती रहती हो यार अरे कभी हमारे साथ प्यार बरी बाती भी तो किया करो हम पच्पन के क्या होगे तुमने तो हमारी रोमान्स के दुखानी बंद कर दी चलो मौक अच्छा है इस लाड़ा पे अरी चलो हटो उस तो शर्म करो इस उम्र में लोग पूजा पाट करते हैं और तुम्हारे तुम्हारे दिमात में तो सिर्फ बासना और जुवान पर ग ऐम नोलिवालिवाए उम्नियह ओतो अम्नियह वोग्न नहीवाए उन नहीवाण भाटा कर वैल्agit टोजा है वह कर अच्छा है झाला है मेरे तुम्हारे टुम्हारे गहा वापते व्न पाबाजी, आप यहाँ? तुम इस सारी बेहनकर बहुत अच्छी लग रहे हैं. इसलिए तुम्हें पास आकर देखने ही लगा. वैसे, आज तुम्हारा देवर आ रहा है. बाबी के तो सल्दना ही पड़ेगा, ना? पाबाजी, राजेश का फोन आ रहा है. मैं ठालेती हूँ. हालो, मिल गई आपको फुरसत? सौरी यार, बहुत पुरी तरह फसा हुआ था, अब आगे सा नहीं होगा. चलो जाओ माफ किया, अगले में नहीं घर आवे हो ना? राजेश इस बार कोई बहाना नहीं चलेगा, आना ही पड़ेगा, हाँ? ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम दे दो मुझे, मैं मुझ करता हूँ. राजेश दो साल हो गया है, मुझे भी आपकी याद आती है. ठीक है, आगे से में आपको आने के लिए कभी बोलेंगे ही नहीं. ठीक है. अरे बहु, तो राजेश का फोनेला मुझे बात करा. हाँ, हेलो राजेश. चा बात है, आजकल तू बहु को बहुत तंग कर रहा है. अगर तू अगले महीने घर नहीं आया ना, तो बहु के साल सा तेरी मा भी तुससे बात नहीं करेगी. अच्छा, ठीक है मा, सब लोग मिलकर मुझे एमोशनल ब्लेटमिल कर रहे हो, अगले महीने आ जाओंगा, अच्छा, मैं रखता हूँ, बात मैं फोन करोगा, भाई. चल ठीक है, भाई. बाहु, तु चिंता मत कर, और अगले महीने वो घर आ रहा है, आप तु चल के नाष्टा गर ले, वनना मैं तुझे भी नाट लगाऊंगी, चल. रधा, आपकी पूजा खत्म होने का इंतजार कर रही थी, मा के बिना पेटी कैसे नाष्टा कर सकती है? साथ में करते हैं, चलो, तु आप बड़ी खुछ दिखाई दे रही है, हाँ, चोटा बेटा जो आ रहा है आपका, लगता है प्रमोध आ गया, अरे बेटा तु आ गया, कब से हम लोग तेरा इंतजार कर रहे थे, अब यही खड़ा रहेगा, कि अंदर भी आएगा, प्रिटा, यह लड़की कौन है तेरे साथ में? मा यह आपके बहु प्रियंका है, हम लोग नों एक दूसरे से डैले में मिले थे, वहीं प्यार हुआ फिर हम लोगों ने शादी कर लिए, माफ केचेगा, सब कुछ इतना जल्दी हुआ आप लोगों को बताने का मौका ही नहीं मिला, इतनी भी क्या जल्दी थी, हाँ? अरे मा हूँ मैं तुम्हारी, तुम्हारी शादी को लेकर मेरी भी कुछ अर्मान थे, मा में जानता हूँ, आपको मेरी शादी के बहुत फिकर थे, पर मैंने तो आपका काम असांद कर दिया ना बहु लाके, अब आप अराम से अपने सारे अर्माने को पुरा कीजे, एक बादेखे तो अपनी बहु को, आपके लिए कितनी प्यारी बहु लेके आया हूँ, मा, बुष्ला छोड़ी है ला, मान भी चाहिए, अब अपनी छोटी बहु को आश्रवाद दीजे, प्लीज, अरे शीला, तुम्हारा बेटा ठीकी तो कह रहा है, आज कल के बच्चे अपना जीवन साती खुद चुनते हैं, और हमने छोटी बहु को तो आते ही पसंद कर लि देखो, देखो, कितनी प्यारी और संदर बहु है, है ना? अरे, बहु की जगा पैरो में नहीं, मेरे दिल में, मतलब सात उसर के दिल में होती है पाबी, मा को समझाओ ना आप माजी, अम मान भी जाओ ना, जो हुआ उसे भूल जाओ देखो ना कितनी प्यारी है, हम? इसे स्विकार कर लो और जल्दी से अपना अशिर्वादे दो अरे एक तो बिना बताये शादी करनी और उपर से बहु को इन छोटे कपड़ों में यहां लेकर आ गया अगल बगल वाली लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे? लेकिन हमको आने से पहले एक पार खवर तो कर देता? अरे कम से कम कुछ नहीं तो बहुत उस्वावत के लिए हम कुछ तैयारियां तो करते? मा आप चिंता मत किजे देंगा ऐसा बसा कुछ नहीं सोचेगा बस आप अपनी छोटी बहु को अपना लेजे अरे तुम लोग यही सब खड़े-खड़े क्या कर रहे हैं? अरे बाई चलो अंदर कुछ चाय पानी हो जाए हमारे गेर में पहली बार चोटी बहु आई है उसका मुवह तो मिटा करो, है ना? तब तक मैं एक कमरा सहजवाता हूँ आप विटाती है वा विटा प्रमोत क्या अप सरा लाया है तू इस फूल का रच चके बिना तेरा बाप नहीं रह सकता छोटी बहु किये आज इस घर में मेली रात है इस रात को मैं यादकार रात बरा दूगा अभी तो शुरू किया है चलो ना कुछ और ट्राय करते है सच में ठग गया हूँ यार अब नहीं होगा मुझसे रोमो तुम्हारा रोज का हो गया है अब कोई मरदाना प्रॉब्लम है ना तो डॉक्टर को जा के दिखा दो यह रोज रोज का उससे नहीं ठहला जाएगा इसो की कमी की वज़े से तो मेरी जरूरते तो पूरी कर नहीं पाते हो पत्नी सुख अब तो पत्नी सुख भी अच्छे से नहीं देते मैं हूँ ना, वैसे भी छोटी भॉव को अमारे अंदर का जोश दिख गया है अब मना के कोई फायदा नहीं है पापा जी आप मुझे लगा प्रमोद है अब पीछे प्रमोद हो या हम बात तो ही कि एना चूटी भॉव मैं समझी नहीं इसका मतलब हम तुम्हे बाद में समझाएंगे पेले ही बता कि तुम्हें क्या हुआ है हमारी फूल जैसी भॉव मुर्जाय मुर्जाय से लग रही है क्या तुम्हे प्रमोद से पर दिखकत है क्या तुम्हे वो खुशने रखता यह सब पाते इन्हें कैसे पता है अब कहना क्या चाहते है अरे वो क्या है न बेटा कल राथ तुम्हारे दोनों के कमरे से कुछ जगणने के आवाज आ रहे थी मुझे लगा प्रमोद की वद से तुम नाराज हो तो हमसे रान हे गया इसलिए तुमसे पोची लिया देखो अगर कुछ तकलिफ हो तो भी ना संकोच की हमें बता सकती हो हमारी चोटी बहु की हर तकलिफ को चुटकियों में दूर कर देंगी मा क्या सोच रहे वो हमें बताओ हमारे पास अर समस्य का समाधान है अरे बेटे स्वरी पापा प्रियंका बिना आपकी बात का जवाब दिये चले कोई बात ने मेटा छोटी बहु इस घर में नहीं नहीं है ना तुम्हारा दिमाग खराब है क्या पापा कुछ बात कर रहे थे कुछ पूछ रहे थे तुमसे और तुम हो क्यों बिना उनकी बात का जवाब दिये यहाँ चली आई तुम सोने रहे यूदा मैं क्या कह रहा हूँ प्रियंका तुम भूल रही हो कि मैं तुम्हें इस घर में किसे लाया हूँ सिर्फ इसलिए कि तुम सब के सामने अच्छी बहु बनके रह सको कुछ ऐसा करो कि सबको अपनी फेवर में ले सको ताकि कल को अपनी बिजनिस के लिए पैसो के जुदत पढ़ने पर पापा से मू मागी रखम ले सको अपना मकसद पूरा हो जाए कि फिर आम यहाँ से चले जाएंगे पर ऐसा तो तब ही होगा ना सब को यहाँ खुष रखोगी मैं यहां किसी को खुष करने नहीं आयाई हो अरे, तुम पती हो मेरे तुम मेरी जरूरतों का ख्याल नहीं रखते हो मैं तुमारे परिवार को कैसे खुष रखोंगी मुझे पहले पता होता ना कि तुम शरीर और बहर दोनों तरफ से कंगाले, कभी मैं तुमारे साथ में यादे है। अरे तो सीखो अपने पापाजी से, कैसे अपने पार्टनर को मनाते हैं। सुभा राजेश का फोन आया था, वो कह रहे थी कि उन्हें बिसनस पराने के लिए कुछ दस लाग रुपी की जुरूरत है। वह तो ठीक है, राजेश को बोलना कि अपने पापा से बात कर ले, पैसे मिल जाएंगे। मभी जी, आप तो जानती है ना, पापाजी से पैसे लेना कितना मुश्किल है। अब मैं तो कुशिश कर रही हूँ, लेकिन... लेकिन? लेकिन क्या? लेकिन पापाजी फ्री हो, तब तो मैं बात करूँ ना? जब से ये नई बहु आई है, दिन, राज, सुबे, शाम, बस इसी की आओ भवत में लगे रहते हैं। अरे छोटी वो, प्रियांका! कहा हो? जल्दी आओ हमारे पास! जी पापा जी, बुलाया आपने? बहु तुम्हें सर्प्राइस पसंद है ना? तो आज हम अपनी चोटी वोव के एक सर्प्राइस देंगे! वैसे भी नई-नई इस घर में आयो, तो आमने अविदो कोई तोफा नहीं दिया! और बिनादी हम चुब बैठेंगे भी नहीं! क्यों, वागवान? यह देखो! बहुत खुबसूरत हार है! बहुत खुबसूरत हार है! एना संदर? हां! अभी ची! यह तो मरे चॉप काहर लग रहा है! यह हमारा ही हार है! चो जंदर! जया ने? सुली, यह तो अपना खांदानी हार है, फिर इसको देने से पहले एक बार आपको मैं से पूछा क्यों नहीं, अब इसमें पूछने की क्या बात है भागवान, हमारी छोटी बहु नई-ने इस घर में आई है, अभी हमारे खांदान को आगे बढ़ाएगी, वैसे अब देखा जाए, तो इस हार पे, इसी का ही हख हुआ ना, पर कम से कम, एक बार देने से पहले मुझसे पूछ तो लिया होता, अरे इसमें पूछने की क्या बात है भागवान, अब सारी बाती है ही करोगी, तो मोटी मा, तुमारी दवाई का टाइम हो गया, जाओ, अपने कमरे में जा और अपने दवा ले रहो, जाओ यहां से, बड़ी बाव, एक गलाज पानी लाना तो, हमारा गला सुकुरा है, लाई, एसा है बाव, बहुत प्यारा, तो फिर अपने सुंदर गेले में पहन लो ना, लाउ में पहना देता हूँ, पोपजी, लेकिन अपने रूम में जाकर, थेंक यू, इतना प्यारा सर्प्राइब के लिए, थेंक यू, पापजी, पानी, नौ, नौ, पापजी, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है, क्या बात करनी है, मीटा, वो राजेश का फोन आया था, वो कह रहे थे कि उन्हें बिजनेस में इंवेस्टमेंट के लिए, कुछ दसलाग रुपे की जरूरत है, दसलाग, पर इसके बदले में हने क्या मिलेगा? पांच लाग रुपे का नेकलिस दे दिया? मतलब है तुमारा? बस कीज़े पापाजी, अगर आप इस भ्रह्म में हैं कि मुझे कुछ समभश में नहीं आ रहा, तो आप गलत हैं, क्योंकि मैं भी जब इस धर में नहीं बहुबण कर आई थी, तो आप मुझे भी काफी तौफे देते थे, लेकिन बात में मुझे समझ में आये कि, इसके पिछे आपका मकसद कुछ और था. देखो, तुम इस घर की बड़ी बहु हो, बड़ी नहीं. कुछ भी कहने से पहले, जरा सोच लेना, ऐसे हमें बदनाम मत करो, और पैसे भी से कुछ नहीं मिलेंगे, जाओ करेदो अपने पती को, जाओ निकलो यहां से. यार, मुझे यकीन नहीं हो रहा, कि पापाजी ने मुझे इतना महंगा हार दिया है, पूरे पाच लाग का हार है, एक बात तो है, जब से मैं इस घर में आया हूँ, पापाजी मेरा बहुत ध्यान रखते है, मेरे छोटी-छोटी छीजों का ध्यान रखते है, कभी उन्हों पापाजी के असली मज़े तो तू लूट रहे है, अपने पती के साथ मुंबई शिफ्ट होकर, एशी एश है तेरी, एखा मैं, छो दिल्ली से लखनों आगे अपने पती के साथ में, सोचा था कुछ चेंज होगा, सब कुछ सही हो जाएगा, पिन कुछ भी सही नहीं हुआ बस पापाजी है, जो मेरा ध्यान रखते हैं देख, तेरी जरूरतों का खयाल तेरे ससूर जी भी रखते हैं, अगर तू अपने लाइफ में एक पार्टनर ढून लेगी, तो तेरी कामना भी पूरी हो जाएगी मैं तुझे कॉल बैक करती हूँ मैं तुझे करते हैं पापाजी, अब आप यहां चो करणें बहु क्या है ना कि मेरे बातरूम का नल खराब हो गया, इसलिए मैं यहां चला है और मेरे कप्डे? यह तुमारे पहनने वाले कपडे नीचे गिरे हुए थे मैं इसे उठा कर उपर रखने वाला इथा, उतने में तुमा आगे प्रीबू, हमारी दोस्त की पांस में ही लेडिस की कपडो की दुकान है अगर तुम चाओ तो अलगर डेहन कपडे मंगवा सकती हो थांक्यो पापाजी, पर अभी मुझे ज़रूरत नहीं, जब होगी मैं आपको बताते हुए जब भी मुझे इनकी ज़रूरत होती है, तब इन्हें नीद आजाती है छोटी बहु, हम जानते हैं कि तुम प्रमुत से खुश नहीं है और हम यह भी जानते हैं कि तुम किस खुशी से वंचित हो हम से बला बैतर इस घर में तुमारी तकलिव को कौन समझ सकता है हम तो उसी दिन तुमारा उदास के अरा देखकर समझ गए थे हम बले पच्पन के हो गए लेकिन हमारा दील और शरीर आज भी बीस साल के लड़के से कम नहीं है देखो, तुम हमें अपना समझो और खुल कर बताओ कि बात क्या है तुमारे दिल का बोज भी अलका हो जाएग पापजी, जितना आप मुझे समझते हैं, प्रमोत नहीं समझते हैं हम पत्नी हैं उनकी, लेकिन आज तक पत्नी सुख नहीं दिया हमारे लिए जो उनकी जिम्मेदारिया हैं उनके भारे में तो वो सोचते तक नहीं है मैं जानता हूँ वो थोड़ा कमजोर है इसलिए जल्दी ठक जाता है लेकिन तुम जिन्ता मत करो, मैं हूँ ना चोटी वो, हम हमेशा तुमारे साथ है इतनी प्यारी लड़की की जिन्दगी हमारे सामने बरभाद होती हुए हम कभी नहीं देख सकते हैं अब ये क्या बुल रहे हैं बापाजी? किसी को इसके बारे में पता नहीं चलेगा घर की बात घर पे रह जाए देखो, तुमारी श्यादी शुदा जिन्दगी संभल जाएगी वो सकता आगे चलकर तुमारे और प्रमत के बीच में कलेश होगा और तुम उसे छोड़कर किसी और मरत के पाथ चली जाओगी उससे इस घर की बदनामी होगी और उसमें गलत क्या है? तुम राजी, हम राजी बस, बात कतम आज की रात में तुमारे पास अच्छिस तोचना और कल तुमारे चेरे के खुशी से मैं समझ जाओगा कि तुम राजी होके नहीं आज की जाओगा झाल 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 कि अग्याद शुन्याद क्या बात है बावान सोना नहीं क्या हाँ हाँ मै तुम्या दभाए देता हूं क्या बात है आज कल हमारा बड़ा खाल रख रहा है पतनी की सेवा करना बहुत पुन्ने का काम होता है और ये सेवा हम पूरे तन्मन से कर रहे है तुम जल्दी से दवा ले लो और अराम से सो जाओ ये कौनसी नई दवाई है ये दवाई तो हमने पहले कभी नहीं खाई अरे वो क्या है कि मैं एक नए डॉक्टर के पास गया था उसने कहा कि तुम्हारे पेरो का दर्थ बिल्कूल ठीक हो जाएगा अब जल्दी से लवा ले लो और सोजाओ हाँ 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 किलास रख देजिए अब आप सोजाएगे इस दावा से तुम्हारा दर्थ तो नहीं लेकिन कहीरी नीम चरूर आजाएगी किलाएगे बाताएगे अब बिल्दी तुम्हारा चाहँ हो जाएगे लवा अब देम्पाटारा आजेगे अखेण एक वाँ अबहां हो जब है अबदारा वाँ झाल झाल तुम यहाँ इसलमें क्या करें यहाँ यहाँ इसलमें क्या करें यहाँ वो मम्मी जी की सिर में दर्द था तुमन तबाने यहाँ अच अच अधाद काफी होगी करें यहाँ जाए मम्मी जी के सर में दर्द था तो उमने मुझे क्यों नहीं बिताया वाकर चल क्या रहा इस गार में झाल रहा यहाँ अढ़ी यहाँ झाल झाल यह नीन की दवाई नाजी ने कभी बताया ने कि वो नीन की दवाई भी खाती है पापा वो अपनी बिजनस को आगे बढ़ाने के लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए थे यही कोई फंदा लाग रुपे है पापा जी मैंने आप से बात की थी ना इस पारे में छोटी बहु के कह कर दिया है एक दो दिन में तुम्हारे अकॉन में आ जाएंगे थेंक यू पापा वा पापा जी वा जब आपके बड़े बेटे ने आपसे पैसे मांगे तो पैसे नहीं थे आपके पास लेकिन चोटी बहु के कहने पर पर मोध भाईया को पैसे दे रहे हैं आप बड़ा अ मैं इस घर की बड़ी बहुँ हूँ जितना हक प्र्यांका का इस घर पे है उतना हमारा भी है मैं देख रही हूँ जिस दिन से ये इस घर में आई है अब तोनों के बीच में क्या खिषडी पक रही है एही आप नहरबाद नहीं इस पर भी हूज ये क्या ना भुल लही हैुँ आफ की जांती हूँ आपको बुरा लग रहे है क्वेची आपको सच्चा ही नहीं पता लेकिन जिस दिन आपको सच्चा ही पता चलेगी, आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी आप कहने क्या चाती है, साबसाप के, वो किस सच की बात करें है आपको सच सुनना है न, तो सुनिए आपकी बीवी और हमारे सुसुर्जी के बीच में ना जाय संबंध है मैं जानती थी कि आप मेरी किसी बात के यकीन नहीं करेंगी ये देखिए दवाई, ये दवाई रोज पापाजी, मम्मी जी को खाने के बाद देकर सुला देते है ये नीन की दवाई है नीन की इस पो खाके अच्छा खासा आदमी गंटों के लिए सोचाता है उसके बाद ये दोनों उसी कमरे में कंदी हरकते करते हैं बड़ी वो कुछ भी बोले जा रही है और तुम खड़े गड़े मुह क्या देख रही है कुछ बोलोगे ने बड़ी बहुत जो कुछ भी कह रही है ना वो बिल्कुल सच कह रही है अभी तक तो मुझे केवल शक था आज ना मुझे पूरा यकीन हो गया है और तुम्हे तो अपना पती कहते हुए भी मुझे शर्म आ रही है और छोटी बहुत तुम्हे तो ना मेरा घर बरबाद कर दिया तुम्हे तो नर्क में भी जगे नहीं मिलेगी जभी प्रीटा भाबी ने आप से जादा इस घर में इज़ट क्या कमा लिए तेरे पती आपके पती से जादा लायक क्या होगे पापाची की नसरों में अपने मेरे पिता समान सैसोर के साथ मेरा रिश्टा जोड़ दिया या आपको अपनी बहертв माना था और आप, जे, बन कर अपना यह नाटक, तेरे जसी ओरतों को मैं अच्छे से जानती हूँ, ने खुची के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है, तो फिर ससूर क्या चीज़ है, बहु, तो हमारे पर यसे घड़ी एल्जम लगाओगी तुम, अभी इसी समय हमारे गर से निकल जा जानी की, चल बहु यहां से, हाँ जाओ, और याद रखो दुबारा यहानी कि कोशिश मत करना, जल जाओ यहां से, चोटी बहु को अपने कमरे में ले जान, अच्छा हुआ सब चले गए, अब हमारे और प्रियंका के बेच कोई नहीं आएगा, करता इना कि है अब हमारे टूर से, पाल कोशिज नहीं खाओबूाद, यंप जारा जा हमारे जाओव हमारे टूराब कोईष, चल जाएबूझ, चले चांज़ाया ंएश भीग मारे जाओ़ाबूबारा यहाद प्यादा शो कि एडसे ऱे साथी ईनी एसाने हिए तो 기 बंगा झाल झाल पापाजी, किसे, किसे मैं मार दिया मेरे पत्मी को, अखिर ऐसा क्या हुआ, कि तुम्हें पने पिता का खून कर दिया, सर, तरसल प्रमोद की बीवी, और हमारे ससुर्जी के बीच में नाजाय संबन थे, इसी चकर में प्रमोद ने इनका खून कर दिया, यह, यह देख्यें ना, सब्सक्राइब यह मेरे पास। पूटीके पंच्च नामा करगे पोड़्याएं पीच्टिमांगें पीच्टिमाइनले, बेचदो, और इसको लेच चलो, और आप लोग जरुवत पढ़ने पर पुड़ी से चर्षन आना पड़ेगा, ले चलो. प्रवोज, इंस्पेक्टिर साब, इस्पेक्टिर साब, देख, क्या हुआ तेरी आयाशी के चक्कर में? तेरी आयाशी के चक्कर में सब कुछ फराव हो गया. अब मैं और ममीजी आ गया, तुझे चैन से जीनने नहीं देंगे. तेरी कर्मों का हर्म तुछ सरून मिलेगा. आज ममीजी. प्रमों. मैं मान नहीं सकती कि प्रमोंट ने पापाजी को मारा होगा. ऐसा नहीं हो सकता. यह मैं क्या करूँ? प्रमोंट को कैसे बचाओ? प्रमोंट को नहीं बचाया, तुझे रीटा बावियार माजी मुझे नहीं चीने देंगे. यागर, यागरू. यागर, यागरू. येडिया मान तोंट को grाड़ कररू. कि क्क बचाओंग। । ये जरूंज। ये गागरू चaciónनल ने उो मान जात्ट कर दो कर दो कर दिया है इस चोटी बहु ने तो इस घर को परवाद कर दिया है मैं न इसे कभी माफ नहीं करूंगी इसपेटर साब, आप यहाँ? मैंने बुलाया इन्हें, ताकि पापाजी के असली कातिलों को पकड़ सके यह क्या नया नाटक है तुम्हारा? नाटक कौन कर रहा है यहाँ पर अभी पता चल जाएगा इस्पेक्टर साफ, आप यह देखें, इस्पेक्टर साफ तुम, तुम दोनों के हिंबत कैसे हुई यह आनकी? यह जाए नहीं से? मम्मी जी की बेशती और मेरे थपड का बदला भी बागी है यह पापाजी? आप जिसके घटिया इनसान को जिन्दा रहने का कोई हप नहीं है, स्वेश्गे? अपलिए रहुश्ट अपलिए रहुश्ट अआढ रहुश्ट झांध च्पलिए तली अचल आट ममीची चलो ममीची चलो क्योंकि आप लोगों ने ऐसा और आपने अपने बेटे को ही फसा दिया यह सच है कि हमने अपने पती की हत्या की है लेकिन हम अपने पती की हरकतों से इतना तंग आ चुके थे और हम अपने बेटे परमुद को नहीं फसाना चाहते थे हम तो इस प्रेंका को सजा देना चाहते लेकिन गलती सिर्पर मुर्थ कमरे में आ गया और वो फस गया देखिए मैं मानता हूँ आपके पती की गलती तो लेकिन कानून को अपने हाथ में लेने का अथिकार किसी को नहीं है ले चलो इन दोनों को पर इस्वेक्तर साब हमारी बात तो सुनी है इस पुछर साथ समयने की कोशिस तो किज़े प्रावच मुझे माफ कर गलती हुग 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 अधि-अधि-अधि-अधि-अधि-अधि-अधि-अधि-आप पा rival эту शंक्राओக लिए-धि अधि-ऍवी-आप पार-प frater़ी-आप्या吧 झाल झाल